हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Online study series में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम पॉलिटेक्निक एवं आईईआरटी एंट्रेंस एग्जाम 2020 में आने वाले फिजिक्स के सदिश एवं अदिश राशियां के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप सब जानते हैं कि इसके पिछले वीडियो में हमने इसके थ्योरी पोर्शन को कवर कर लिया था, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि इससे रिलेटेड मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारा पहला नंबर क्वेश्चन क्या है, हम देखते हैं कि दो बलों P तथा Q के परिणामी P है, ठीक। यदि P को दोगुना कर दिया जाए तो परिणामी Q के साथ कितने डिग्री का कोण बनाएगा। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप क्वेश्चन में देख रहे हैं कि टू दो फोर्स है जो कि P और Q है, उसका रिजल्टेंट क्या है हमारा P है, ठीक है फ्रेंड्स, इतना समझ में आ रहा होगा। लेकिन जब हम P को जब दोगुना करेंगे यानी डबल कर देंगे तो उसका जो परिणामी होगा Q के साथ कितने डिग्री का एंगल बनाएगा वही हमको फाइंड करना है। तो आइए मैं इसका सोल्यूशन कैसे करते हैं, आइए हम वीडियो के माध्यम से देखते हैं, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन यहाँ पे क्या होगा, तो जैसे कि हम पहले हम डाटा लिख देंगे। यहाँ पे हमारा जो जो डाटा दिया है वो हमारा क्या है कि दो फोर्स है, ठीक है, उसका रिजल्टेंट P है। तो यहाँ पे हम फार्मूला आपको मैं बताया था कि P square is equal to हमारा हो जाएगा P square plus Q square plus two P Q cos theta. और फ्रेंड्स मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिखा हूँ P square equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta. ये मैं समांतर चतुर्भुज के नियम से मैं एक फार्मूला में आपको बताया था कि यहाँ पे P के जगह पे क्या होता है, आर होता है, ठीक है। तो वही आर इसका यहाँ पे दिया हुआ है आपको P, तो मैं रिजल्टेंट के जगह पे मैं यहाँ पे P रख दिया, तो और रिजल्टेंट का स्क्वायर होता है तो यहाँ पे P स्क्वायर हो गया, इतना तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से हम P स्क्वायर को P स्क्वायर से कैंसिल कर देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब देखिए यहाँ पे मैं एक स्टेप और बढ़ा के लिखता हूँ, यहाँ पे जीरो इक्वल टू हो जाएगा हमारा क्या कि Q square plus two P Q cos theta, ठीक है, इतना तक कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से मैं Q को कॉमन ले सकता हूँ और इसे डिवाइड कर सकता हूँ, ठीक है। तो जीरो इक्वल टू क्यू यानी Q plus two P cos theta, ठीक है, इतना तक कोई दिक्कत नहीं है। अब फ्रेंड्स देखिए मैं इसको डिवाइड के रूप में ले जाऊंगा तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, यानी मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख सकता हूँ कि Q plus two P cos theta is equal to zero, ठीक है। अब फ्रेंड्स हमको बताना है कि Q के साथ कितने डिग्री का एंगल बनाएगा। तो अब मैं एक फार्मूला में आपको और बताया था कि टेन अल्फा और टेन बीटा, तो टेन अल्फा और टेन बीटा कहाँ अप्लाई करते हैं ये भी मैं बता चुका था, ठीक है। तो टेन अल्फा वाले यहाँ पे हम सूत्र को अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे लिख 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 सकते हैं कि टेन अल्फा इज इक्वल टू यहाँ पे two P sine theta upon Q plus two P cos theta, इतना तक होता है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको दिख रहा है कि Q plus two P cos theta equal to यहाँ पे कितना है, जीरो है। यहाँ पे मान पुट कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, ये टू पी साइन थीटा अपान में जीरो। अगर किसी भी संख्या से, अगर किसी भी संख्या में जीरो से हम डिवाइड करते हैं तो उसका मान कितना होता है, इनफाइनाइट, ठीक है। इतना तक कोई दिक्कत नहीं है। तो अब जानते हैं कि फ्रेंड्स कि टेन अल्फा बराबर इनफाइनाइट आ गया तो यहाँ पे अल्फा का जो मान होगा वो कितना होगा हमारा, वो होगा हमारा 90 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पे सीधे सीधे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे अल्फा इक्वल टू 90 डिग्री, ठीक है। तो option number A is correct answer, ठीक है। तो अल्फा इक्वल टू यहाँ पे 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। आशा करता हूँ आपको ये पूरा समझ में आ गया होगा। अब चलिए इस वीडियो का सेकंड नंबर क्वेश्चन यानी दूसरा नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। जो दूसरा नंबर क्वेश्चन दिया है यहाँ पे कि 12 न्यूटन तथा 5 न्यूटन के दो बल अल्फा कोण बनाते हुए कार्यरत हैं और उनका परिणामी 13 न्यूटन दिया हुआ है, ठीक है। तो अल्फा का मान कितना होगा ये हमको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब देख लीजिए दो फोर्स है, जो एक 12 न्यूटन का है और दूसरा जो फोर्स है वो 5 न्यूटन का है, ठीक है। और उसका रिजल्टेंट जो दिया है वो 30 न्यूटन दिया है। तो सबसे पहले मैं समांतर चतुर्भुज वाला वो फार्मूला लगाऊंगा कि R is square equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta, ठीक है। तो मैं, मैं पहले यहाँ पे वो फार्मूला लिख देता हूँ कि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे फार्मूला हमारा क्या होगा कि R square equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta, ठीक है। अब फ्रेंड्स देख लीजिए कि यहाँ पे हमारा जो रिजल्टेंट दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, थर्टी न्यूटन, थर्टीन यानी कि तेरह का यहाँ पे क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स जो हमारा पहला मतलब दिया हुआ है कि पहला फोर्स कितना दिया है कि बारह न्यूटन, तो हम इसके बारह का स्क्वायर कर देंगे। और दूसरा का जो हमारा फोर्स दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, प्लस पाँच न्यूटन, यानी यहाँ पाँच का स्क्वायर कर देंगे, प्लस यहाँ पे टू पी क्यू, यहाँ पे टू इंटू पहले वाले फोर्स यहाँ पे लिखेंगे बारह इंटू दूसरा वाला फोर्स लिखेंगे यहाँ पे पाँच इंटू कास थीटा, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देख लीजिए कि ये तेरह का स्क्वायर जो होता है वन सिक्सटी नाइन होता है, इक्वल टू ये देखिए एक सौ चौवालीस हो जाएगा, ठीक है। और ये हमारा हो जाएगा पच्चीस, ठीक है, प्लस टू पी क्यू का थीटा यहाँ पे लिखेंगे तो बारह में दस से गुणा कर लेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ बीस कास थीटा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक सौ चौवालीस में अगर पच्चीस जोड़ेंगे तो एक सौ उनहत्तर हो जाएगा। तो मैं सीधे सीधे इसको कैंसिल कर देता हूँ, ठीक है। इस वाले पोर्शन को इस वाले पोर्शन से कैंसिल कर देता हूँ। तो सीधे सीधे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि एक सौ बीस cos theta equal to zero, ठीक है। एक सौ बीस cos theta equal to zero, तो यहाँ से कास थीटा बराबर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से cos theta equal to zero हो जाएगा, ठीक है। अब देख लीजिए फ्रेंड्स जो कास थीटा इक्वल टू यहाँ पे जीरो हो गया तो यहाँ पे कास कितने अंश का मान जीरो होता है, तो ये आप बता सकते हैं कि का-, कास पाई बाई टू का मान जीरो होता है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कास पाई बाई टू, ठीक है। अब यहाँ से कास और कास कैंसिल हो जाएगा तो हमारा थीटा का मान कितना आ जाएगा, theta is equal to pi by two. तो हम देखेंगे पाई बाई टू किस में आ रहा है, तो हमारा option number D is correct answer, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलिए इस वीडियो का जो थर्ड, थर्ड नंबर क्वेश्चन है उसे हम देखते हैं। तो इस वीडियो का तीसरा नंबर यानी थर्ड नंबर क्वेश्चन है, हमारे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा कि तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या है कि एक हवाई जहाज उत्तर पश्चिम दिशा में 80 किलोमीटर प्रति, प्रति घंटा के वेग से उड़ रहा है, ठीक है, तथा वायु 60 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से उत्तर पूर्व दिशा में बह रही है, ठीक है, जहाज की वास्तविक गति होगी। तो फ्रेंड्स हम देख लेते हैं कि जो हमारा एक जहाज है वो हमारा क्या है कि नॉर्थ और वेस्ट डायरेक्शन में 80 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से फ्लाइट कर रही है, ठीक है। अब हम जो एयर का जो वेलोसिटी है हमारा कितना है वो है 60 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। वो किस डायरेक्शन में है कि उत्तर और पूर्व दिशा में। तो सबसे पहले मैं एक यहाँ पे डायरेक्ट डायग्राम बनाता हूँ जिसको आप, जिससे आपको हेल्प मिल सके। आइए मैं उस डायग्राम के हेल्प से इस क्वेश्चन को हल करते हैं। तो ये हमारा होता है नॉर्थ होता है, ठीक है, और ये हमारा साउथ हो जाता है, और ये हमारा ईस्ट हो जाता है, और ये हमारा वेस्ट हो जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हमारा पहला नंबर टॉपिक क्या बोल रहा है कि 80 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से उत्तर पश्चिम, तो उत्तर और पश्चिम यानी नॉर्थ और वेस्ट इस डायरेक्शन में आएगा। तो हम 45 डिग्री के एंगल बनाते हुए सीधे इसके मिडिल में लेके जाएंगे और यहाँ पे सीधे ये, ये क्या करेंगे 45 डिग्री पे हो जाएगा, ठीक है। अब देख लीजिए, अब इसी तरह अगला नंबर क्या बोल रहा है कि जो वायु जो है वो 60 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से उत्तर और पूर्व यानी नॉर्थ और ईस्ट में, तो नॉर्थ और ईस्ट के हम सीधा 45 डिग्री का एंगल बनाते हुए लिख देंगे, ठीक है। ये हमारा हो गया। अब देखिए इसका जो रिजल्टेंट हमको निकालना है कि इसकी रिजल्टेंट गति क्या है, तो वो हमारा ये देख लीजिए कि इसके और इसके बीच के, मतलब ये, ये इसको मान लीजिए आप P मान लीजिए और इसे आप Q मान सकते हैं, ठीक है। तो इसके और इसके बीच का जो ये हो जाएगा हमारा 45 और ये 45 कितना मिला मिल, मिल जा रहा है यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बना रहा है ये, ये दोनों, ठीक है। तो यही हमको निकालना है, इसका रिजल्टेंट किधर होगा वो हमको फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम दिए हुए डाटा को लिख सकते हैं यहाँ पे सोल्यूशन करते समय कि एक फोर्स दिया है हमारा P इक्वल टू मान लेते हैं कि 80 दिया हुआ है, ठीक है, 80 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। और दूसरा जो दिया हुआ है वो हमारा कितना दिया है 60 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो हम जानते हैं फ्रेंड्स कि जो हमारा रिजल्टेंट होता है वो होता है कि R square equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta, ठीक है। इतना होता है, इतना तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स अब देखिए जो हमारा थीटा है वो हम यहाँ पे लिख देंगे कि जो हमारा थीटा है, थीटा कितने डिग्री पे बना रहा है वो हमारा 90 डिग्री पे बना रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे इससे हम सारे के सारे मान पुट कर देते हैं, जब पुट कर देंगे तो वही हमारा रिजल्टेंट आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे P का मान रखेंगे तो P का मान हो जाएगा 80, तो 80 का स्क्वायर कर देंगे। फिर यहाँ पे 60 का मान, यहाँ पे Q का मान 60 है तो यहाँ पे 60 का स्क्वायर कर देंगे। फिर इसी तरह यहाँ पे टू पी क्यू यानी दो गुणे एट अस्सी गुणे साठ इंटू कास थीटा का मान कितना है 90 डिग्री, तो यहाँ पे 90 डिग्री रख देंगे, ठीक है। तो अब देख लीजिए फ्रेंड्स कि 80 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो हम इसी तरह अभी रहने देंगे, 80 का स्क्वायर प्लस 60 का स्क्वायर कितना होगा, इसी तरह छोड़ देंगे, प्लस ये देखिए फ्रेंड्स कि कास 90 का मान जब जीरो होता है तो पूरे पोर्शन को क्या कर देगा, जीरो कर देगा, ठीक है, इतना तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देख लीजिए फ्रेंड्स कि 80 और 60 का स्क्वायर बच गया, ठीक है, यहाँ पे हम इसे कॉपी कर देंगे। तो अब देखिए फ्रेंड्स ये जो मान था हमारा आर स्क्वायर का मान था, ठीक है। अब देखिए हम अब सीधे इसके दोनों पक्षों का मैं रूट ले ले रहा हूँ, तो रूट जब लेंगे तो ये आर हो जाएगा और ये हमारा क्या हो जाएगा, ऑन रूट में इतना हो जाएगा, ठीक है। तो अब फ्रेंड्स हम जानते हैं कि 80 का स्क्वायर प्लस 60 का स्क्वायर जो होता है हमारा ये 100 का निकल जाएगा, ठीक है, यानी ये हमारा हो जाएगा 100 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से उसका रिजल्टेंट हो जाएगा, ठीक है। तो option C is correct answer. और इस वीडियो का चौथा नंबर क्वेश्चन जो है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं लेके आया हूँ, जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन का मिस मत कीजिए, शुरू से अंत तक बस देखते रहिए, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन क्या है, आइए हम देखते हैं कि P तथा Q परिमाण वाले दो सदिशों के अधिकतम तथा न्यूनतम परिणामी का परिमाण थ्री रेशियो वन के अनुपात में है, निम्न में से कौन सा संबंध सही है। तो फ्रेंड्स हम देख हम देख रहे हैं क्वेश्चन के माध्यम से कि हमारा दो फोर्स है, ठीक है, उसका मैक्सिमम रिजल्टेंट और मिनिमम रिजल्टेंट का रेशियो दे चुका है, वो हमारा कितना है, थ्री रेशियो वन दे चुका है, ठीक है। तो इस जो हमारा ऑप्शन दिया हुआ है, इस ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन करेक्ट है वही हमको देखना है, ठीक है। तो आइए मैं इसे हल कर हल करता हूँ। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं इसके पिछले वाले वीडियो में बता चुका था कि मैक्सिमम और मिनिमम रिजल्टेंट का मत, मतलब क्या होता है। तो आइए जानते हैं कि हम मैक्सिमम रिजल्टेंट कब होता है और मिनिमम रिजल्टेंट कब होता है, वो वाली कंडीशन पहले मैं लिख देता हूँ, ठीक है। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, तो जब देखिए फ्रेंड्स अगर दो कोई फोर्स है तो उसका मैक्सिमम कंडीशन कब होगा, जब दोनों फोर्स को हम ऐड कर देंगे, और उसका मिनिमम कंडीशन कब होगा, जब उसको माइनस कर देंगे। तो ठीक है, मैं वहाँ पे लिख दे रहा हूँ कि मैक्सिमम वाला कंडीशन यहाँ पे P प्लस क्यू हो जाएगा मान लें, और यहाँ पे कितना हो जाएगा P माइनस क्यू, ये मिनिमम वाला कंडीशन हो जाएगा। और यही जो हमारा बराबर है कितना के बराबर है, थ्री रेशियो वन यानी थ्री अपान वन के बराबर है, ठीक है। अब इसे आइए सॉल्व कर लेते हैं। जब सॉल्व करेंगे तो हम पहले इसे क्रॉस सेक्शनल गुणा गुणा करेंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए P प्लस क्यू में अगर वन से मल्टीप्लाई होगा तो इतना ही होगा, लेकिन इसे P माइनस क्यू में अगर हम क्या करेंगे थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, तो आइए करके देख लेते हैं कि कितना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे P plus Q equal to three P हो जाएगा और माइनस थ्री क्यू हो जाएगा, ठीक है। अब अब देखिए फ्रेंड्स इस P को इधर कर देते हैं और इस Q को इधर कर लेते हैं, ठीक है। तो आइए हम जान लेते हैं, यानी ये ये हो जाएगा four Q equal to two P हो जाएगा, ठीक है। ये एक P इसमें से माइनस हो जाएगा तो टू पी हो जाएगा। अब यहाँ से टू से टू ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे टू बच जाएगा, यानी P equal to two Q आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम देख रहे हैं कि option number C is correct answer है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस वीडियो का अगला नंबर क्वेश्चन यानी पांचवा नंबर क्वेश्चन आइए देखते हैं कि पांचवा नंबर क्या है क्वेश्चन। तो पांचवा नंबर क्वेश्चन भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप इसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट के नाम से जान सकते हैं कि दो सदिशों का सॉरी फ्रेंड्स, पांचवा नंबर क्वेश्चन जो है ऊपर है। तो पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या है कि दो सदिशों का परिणामी अधिकतम होगा जब उनके बीच का कोण क्या होगा, जो पूछ रहा है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले मैं पीछे वाले वीडियो में इससे भी डिस्कस कर चुका हूँ कि मैक्सिमम के कंडीशन में एंगल कितना होता है। तो आइए हम इसे जान लेते हैं कि मैक्सिमम वाले कंडीशन में जो थीटा का वैल्यू होता है वो हमारा कितना होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं बताया था कि जब दो फोर्स है, मान लीजिए पी और क्यू है, वो दोनों जीरो डिग्री के एंगल पे लगेंगे तो उनके बीच का जो रिजल्टेंट होगा मैक्सिमम होगा। तो option number A is correct answer हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब इसी तरह अगला नंबर क्वेश्चन क्या है कि दो सदिशों का परिणामी न्यूनतम होगा जब उनके बीच का कोण कितना होगा। तो मैं बताया था कि न्यूनतम कब होगा, जब उनके बीच का कोण कितना हो जाएगा, उनके बीच का कोण होगा 180 डिग्री। ये मैं कैसे बताया था फ्रेंड्स, आप इस, आप इस वाले फार्मूला पर रख भी सकते हैं, R square equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta. अगर यहाँ पे कास 180 का मान यहाँ पे अगर रखेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा कितना, पी माइनस क्यू आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा मिनिमम कंडीशन हो जाएगा, ठीक है। तो यह हमारा option number D is correct answer हो जाएगा, ठीक है। अब इस सातवां नंबर क्वेश्चन क्या है, आइए देखते हैं कि निम्न में से कौन सदिश राशि है, ठीक है। तो सदिश और अदिश राशि को मैं पूरा विधिवत से डिटेल में बताया था। तो ये देख लीजिए धारा, मैं बताया भी था कि करंट क्यों नहीं है, इसका रीजन क्या है, आप उस पीछे वाले वीडियो में जाके देख सकते हैं। और ऑप्शन नंबर बी इस क्या है कि वैद्युत क्षेत्र, सी क्या है दूरी, और चौथा क्या है आयतन। तो फ्रेंड्स मैं बताया था कि जो वैद्युत क्षेत्र होता है वो हमारा क्या है, सदिश राशि है, क्योंकि इसमें दिशा के साथ साथ इसमें परिमाण भी होता है, ठीक है। आठवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि दो समान वेक्टरों का परिमाण शून्य है, उनके बीच का कोण क्या होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये, ये हमारा क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जानेंगे कि दो समान वेक्टर, मान लीजिए दो सेम वेक्टर हैं जिसके रिजल्ट मतलब परिमाण क्या है जीरो है, तो उनके बीच का एंगल फाइंड करना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आइए जानते हैं कि इसे हम कैसे करेंगे। तो मान लीजिए कि ये हमारा एक, एक मान लीजिए कि ये पी है और दूसरा का मान लीजिए जो क्यू है, ठीक है, दो मान लिए। अब देख लीजिए फ्रेंड्स जो हमारा क्यू है ये भी हमारा क्या है, पी के बराबर है, ठीक है। तो अब जानते हैं कि इसका सोल्यूशन इस तरह करेंगे कि इसका मान लीजिए फार्मूला मैं लिख दे रहा हूँ, R square equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta, ठीक है। इतना हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे जहाँ जहाँ क्यू है वहाँ वहाँ मैं पी पुट कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो अब देख लीजिए कि इसका जो परिणामी बता रहा है कि शून्य है, तो यहाँ पे मैं शून्य पुट कर दे रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए ये पी स्क्वायर प्लस ये भी क्या हो जाएगा, P square plus two P into P cos theta हो जाएगा, ठीक है। अब देख लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पे जीरो इक्वल टू ये कितना हो जाएगा, टू पी स्क्वायर हो जाएगा, ये हमारा टू पी स्क्वायर हो जाएगा, ये हमारा कास थीटा हो जाएगा। अब देख लीजिए फ्रेंड्स इसमें मैं टू पी स्क्वायर कॉमन ले रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो zero equal to two P square हो जाएगा वन प्लस कास थीटा, ठीक है। अब यहाँ पे टू पी स्क्वायर को इधर करेंगे तो माइनस मतलब जीरो हो जाएगा, तो ये हमारा सीधे सीधे मैं लिख लिख दे रहा हूँ कि cos theta equal to minus one. तो cos theta equal to minus one में पीछे भी अभी बताया था कि कास थीटा बराबर माइनस वन, तो कास कितने अंश का मान ये है, तो कास ये है 180 अंश का, यानी पाई बाई पाई का मान है, ठीक है। तो आप लिख सकते हैं सीधे सीधे 180 डिग्री का मान माइनस वन होता है, ठीक है। अब अगला नंबर क्वेश्चन क्या है कि सदिश राशि है, सदिश मतलब जिसमें दिशा होती है परिमाण के साथ साथ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या है कि दूरी, चाल, वेग, द्रव्यमान। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, दूरी में हमारा तो परिमाण तो है लेकिन इसमें क्या है, दिशा नहीं है। चाल हमारा परिमाण तो है लेकिन इसमें दिशा नहीं है। वेलोसिटी यानी वेग, इसमें परिमाण है और इसमें डायरेक्शन भी है यानी दिशा भी है, ठीक है। द्रव्यमान में मतलब क्या है कि केवल परिमाण है, दिशा नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इस करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और दसवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि निम्न राशियों में से कौन सदिश राशि नहीं है, तो गतिज ऊर्जा, त्वरण, रेखीय संवेग, विस्थापन। तो सबसे पहले मैं देखेंगे फ्रेंड्स कि सदिश राशि सदिश नहीं है, तो ये देख लीजिए ऑप्शन नंबर ए पहले देख, देखने को आपको मिल रहा है कि गतिज ऊर्जा जो है इसमें क्या है हमारा कि डायरेक्शन नहीं है, इसमें केवल परिमाण होती है, तो इसके वजह से ऑप्शन नंबर ए इस करेक्ट आंसर हो जाएगा। त्वरण में हमारा दिशा भी है और इसमें परिमाण भी है, रेखीय संवेग में दिशा भी है और परिमाण भी है, विस्थापन में क्या है हमारा दिशा भी है और परिमाण भी है, ठीक है। आइए हम ग्यारह नंबर क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं कि ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या है। तो फ्रेंड्स आप देख लीजिए, ये भी ग्यारह नंबर क्वेश्चन को अब मैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट के नाम से हम डिनोट कर सकते हैं, क्योंकि ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या हमारा है कि एक वस्तु ऊपर की ओर फेंकी जाती है, तीस मीटर ऊंचाई तक जाकर वह पुनः फेंकने वाले स्थान पर वापस आ जाती है, वस्तु का परिणामी विस्थापन है। तो फ्रेंड्स अब देखिए जो क्वेश्चन बोल रहे हैं कि मान लीजिए मैं एक वस्तु या मान लीजिए कि एक मैं गेंद ले रहा हूँ, ठीक है। अब इस गेंद को मैं इस स्थान से इस स्थान तक फेंक दिया, ठीक है। जब इस स्थान से इस, इस स्थान तक फेंका तो फिर ये क्या हो रही वस्तु कि यहाँ से फिर रिटर्न इधर आ जा रही है, यहाँ इसी स्थान पे आ जा रही है, ठीक है। तो अब हमारा विस्थापन जो होता है फ्रेंड्स, जो हमारा विस्थापन जो होता है मिनिमम डिस्टेंस होता है अंतिम स्थिति से, मतलब हम तुलना करते हैं प्रारंभिक स्थिति की, तो इसकी प्रारंभिक स्थिति यहाँ थी और अंतिम स्थिति भी यही थी, तो ये हमारा जो रिलेटिव डिस्टेंस होगा हमारा जीरो होगा। तो जीरो जब हो जाएगा तो हमारा क्या हो जाएगा, इसकी जो विस्थापन होगा शून्य के बराबर हो जाएगा, तो हमारा none of this is correct answer हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अगला नंबर क्वेश्चन क्या है, एक व्यक्ति 60 डिग्री के कोण पर उत्तर पूर्व में 20 मीटर चलता है, पूर्व की ओर उसने कितनी दूरी तय की। तो आइए मैं इसे डायग्राम के माध्यम से बताऊंगा जो कि आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मैं एक यहाँ पे डायग्राम लेता हूँ, मान लीजिए कि यह है वाई एक्सिस और यह है एक्स एक्सिस, ठीक है। आप इसे एक्स एक्सिस डिनोट कर सकते हैं, इसे वाई एक्सिस डिनोट कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारा जीरो जीरो कोऑर्डिनेट होता है। अब देख लीजिए जो व्यक्ति है हमारा साठ डिग्री के कोण पे उत्तर पूर्व, ये, ये हमारा ये नॉर्थ होता है, ये हमारा ईस्ट होता है, ठीक है। तो उत्तर पूर्व मतलब कि सिक्सटी डिग्री के एंगल लेंगे और यहाँ से खींच देंगे, ठीक है। जब खींच देंगे यहाँ पे तो यहाँ पे कितना दूर जा रहा है, ये हमारा 20 मीटर जा रहा है, ठीक है। जब 20 मीटर जा रहा है, अब देख लीजिए फ्रेंड्स, इसका हम कंपोनेंट फाइंड करेंगे। मैं सदिशों के वियोजन में एनालिसिस जब किया था तो मैं बताया था जब एक्स वाला होता है वो कास एक्स का, कास थीटा का फलन होता है, और जो वाई वाला होता है वो साइन थीटा का फलन होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे लिख सकते हैं ये हमारा एंगल होता है साठ डिग्री का, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इस बीस को यहाँ इस वाले डायरेक्शन में अगर दिखाऊंगा, एक्स वाले डायरेक्शन में, तो मैं इसे लिख सकता हूँ बीस कास थीटा, और थीटा की जगह पे मैं सिक्सटी डिग्री ले सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। अब इसी वाले क्वेश्चन को यही बताना है कि पूर्व की ओर कितनी दूरी तय की, ये हमारा ईस्ट है तो ईस्ट की ओर यहाँ से यहाँ तक कितना डिस्टेंस हुआ वही हमको तो फाइंड करना है। तो ठीक है, आइए यहाँ पे करते हैं कि बीस इंटू कास साठ डिग्री, ठीक है। तो अब जानते हैं कि बीस गुणा का चिन्ह लिख देंगे यहाँ पे, कास साठ का अंश कितना होता है, कास साठ का मान वन बाई टू होता है, ठीक है। तो वन बाई टू से ये कैंसिल हो जाएगा तो कितना हो जाएगा हमारा दस मीटर, यानी option A is, option A is correct answer हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगला नंबर क्वेश्चन क्या है, आइए हम देखते हैं। यदि दो बल सदिशों के परिमाण छः न्यूटन तथा आठ न्यूटन है और वे परस्पर लंबवत लगे हैं तो उनके परिणामी बल का परिमाण होगा। तो आइए फ्रेंड्स जानते हैं कि हमारे जो टू फोर्स दिया हुआ है, दो फोर्स दिया हुआ है, एक है सिक्स न्यूटन और सेकंड वाला है एट न्यूटन, ठीक है। और जो उसका रिजल्टेंट है वो परपे परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो उसका जो परपेंडिकुलर दिया हुआ है तो उसका जो मतलब जो उसका रिजल्टेंट कितना होगा वही हमको फाइंड करना है, ठीक है। तो आइए जानते हैं, सबसे पहले हम डाटा को जो हमारा डाटा हुआ है दिया हुआ है उसे हम यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है। तो हम लिखेंगे यहाँ पे गिवन डाटा। जब गिवन डाटा लिखेंगे तो यहाँ पर पहला नंबर फोर्स मान लेंगे सिक्स न्यूटन है, सेकंड नंबर फोर्स मान लेंगे एट न्यूटन है, ठीक है। और जो बीच का जो एंगल है यानी थीटा इक्वल कितना है हमारा, यह है नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो हम जानते हैं लॉ ऑफ पैरेललोग्राम से कि जो हमारा रिजल्टेंट निकल के आता है वो R square equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta, ठीक है। अब सारे मान यहाँ पे पुट कर देंगे, हमारा रिजल्टेंट निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही ईजी सवाल है, आप इसे देखते रहिए और समझते रहिए, ठीक है। तो हमारा देख लीजिए कि P का मान यहाँ पे छः है तो यहाँ पे छः का वर्ग कर देंगे, Q का मान आठ है तो यहाँ पे आठ का वर्ग कर देंगे, यहाँ पे टू इंटू पी का मान यहाँ पे छः है तो छः लिख देंगे, इंटू पी क्यू का मान यहाँ पे आठ है तो आठ लिख देंगे, यहाँ पे कास है तो कास लिख के यहाँ पे नाइन्टी डिग्री का एंगल लिख देंगे, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे देख लीजिए कि छः का वर्ग कितना होता है, छत्तीस होता है, ठीक है, प्लस यहाँ पे आठ का वर्ग चौंसठ होता है, ठीक है। प्लस अब देख लीजिए फ्रेंड्स, इसको मैं मल्टीप्लाई नहीं करूँगा क्योंकि कास नाइन्टी का मैं मैं मान जानता हूँ कि जीरो होता है तो मैं इसको जीरो लिख सकता हूँ। अब छत्तीस में चौंसठ जब जोड़ देंगे तो ये हमारा कितना आ जाएगा, सौ आ जाएगा, ठीक है। अब ये जो मान है ये हमारा आर स्क्वायर के बराबर है, ठीक है। तो आप यहाँ पे आर स्क्वायर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं सीधे सीधे हमको केवल आर का मान निकालना है यानी रिजल्टेंट का मान निकालना है, तो मैं सीधे सीधे आर का दोनों पक्षों का वर्गमूल ले सकता हूँ यानी रूट ले सकता हूँ, तो हमारा आर का मान दस न्यूटन आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर Option number C is correct answer हो जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, तो ये हमारा वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था फ्रेंड्स। यदि वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल पर जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि इससे रिलेटेड मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँच जाए। तो, तो फ्रेंड्स ये वीडियो अपने पास ही मत रखिए, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी हेल्प मिल सके। Thanks for watching this video.